नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 22 जून 2019 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी दैनिक राशिफल लेकर। वार के स्वामी शनिदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे आज के पंचांग की। आज शनिवार है, आषाढ़ मास कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि है, जो कि प्रातःकाल नौ बजकर के सत्ताईस मिनट तक है और इसके पश्चात षष्ठी तिथि है। धनिष्ठा नक्षत्र है जो कि रात्रि में नौ बजकर के आठ मिनट तक है और इसके पश्चात शतभिषा नक्षत्र है। विषकुंभ योग एवं कौलव करण है। बात हो गई पंचांग की। चंद्रमा आज मकर राशि में प्रातःकाल सात बजकर के चालीस मिनट तक रहेंगे और इसके पश्चात कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। अभिजित मुहूर्त का समय ग्यारह बजकर के तैंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के सत्ताईस मिनट तक होगा और राहु काल का समय प्रातःकाल साढ़े आठ बजे से लेकर दस बजे तक रहने वाला है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी शुभ कार्य, नया कार्य जिससे आपको चिरकाल तक लाभ लेना हो, उस कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए और राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। शनि और राहु से अगर आप किसी भी प्रकार से पीड़ित हैं, चाहे वो शनि की ढैया हो, शनि की साढ़े साती हो, राहु की महादशा हो, शनि और राहु किसी भी प्रकार से कष्ट दे रहे हों या जीवन काल में कोई भी दीर्घकालिक समस्या हो, समस्या चाहे कोई भी हो, दीर्घकालिक हो, तो आज का ये जो दिव्य महाप्रयोग आपको बताने जा रहा हूं, इसे अवश्य करिएगा। देखा जाए तो आमतौर पर इसे जीवन काल में एक बार सबको अवश्य करना चाहिए, क्योंकि इसको करने से शनि जनित कष्ट शांत हो जाते हैं। दिव्य महाप्रयोग के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। शुक्र का संचरण जारी है वृषभ राशि में, सूर्य, राहु और मंगल ये तीन ग्रह मिथुन राशि में संचरण कर रहे हैं। बुध का संचरण जारी है कर्क राशि में, गुरु वृश्चिक राशि में संचरण कर रहे हैं वक्री होकर के, तो शनिदेव केतु के साथ युति बनाकर संचरण कर रहे हैं धनु राशि में और चंद्रमा आज मकर राशि में है जो कि प्रातःकाल सात बजकर के चालीस मिनट तक है और इसके पश्चात कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो कुंभ राशि में प्रवेश करते ही गुरु और चंद्रमा का चौथे दसवें का संबंध होगा, ये गजकेसरी योग बन जाएगा और शनि की दृष्टि और राहु की दृष्टि चंद्रमा पर पड़ेगी। फलस्वरूप ये मानसिक अशांति की स्थिति भी उत्पन्न करने वाला होगा। यह है ग्रह स्थिति।
इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी दैनिक राशिफल तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं, उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में है वही आपकी चंद्र राशि अथवा जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तब फिर अपने प्रचलित नाम, जिस नाम से आप समाज में जाने जाते हैं, प्रचलित नाम की राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। दिव्य महाप्रयोग की तरफ चलते हैं। गोचर में वर्तमान समय में शनि केतु की युति और शनि राहु का दृष्टि संबंध है, जिसे श्रापित योग कहते हैं। अगर आपकी जन्म कुंडली में श्रापित योग है, जिसे पितृदोष के भी नाम से जाना जाता है, या शनि जनित किसी और पीड़ा से आप पीड़ित हैं, शनि की ढैया, साढ़े साती, शनि की महादशा, या शनि आपके को कष्ट दे रहे हैं, या जीवन काल में कष्ट कोई भी हो लेकिन वो दीर्घकालिक हो, कष्ट किसी और ग्रह के भी कारण हो, परंतु बात जब दीर्घकालिक हो जाएगी तो वहां पर कहीं ना कहीं शनि का प्रभाव आ जाएगा। किसी भी प्रकार के राहु जनित कष्ट से पीड़ित हैं, दीर्घकालिक पीड़ा से पीड़ित हैं, तो यह दिव्य महाप्रयोग करिए। इसे प्रायः ज्यादातर मामलों में कराया जाता है, ज्यादातर लोग जानते हैं, लेकिन आज अवश्य करिए। आज शनिवार को सायंकाल विशेष रूप से आज विषकुंभ योग का होना, साथ ही साथ शतभिषा नक्षत्र का होना, और कृष्ण पक्ष में इस प्रयोग को आप एक बार करके देखिए, लाभ मिलेगा। जैसा कि मैंने कहा, जीवन काल में इसे एक बार अवश्य कर लेना चाहिए। करना क्या है, कांसे की कटोरी में, कांसा यहां विशेष महत्व रखता है, कांसे की कटोरी में प्रयोग विशेष लाभदायक होता है। सरसों का तेल ले लीजिए और उस तेल में अपना प्रतिबिंब देखकर, अपना चेहरा जिसमें साफ साफ अपना चेहरा दिखाई पड़े, देखकर या तो किसी को दान कर दीजिए दीजिए या किसी भी पीपल पेड़ के नीचे उस कांसे की कटोरी को जो तेल से भरा हुआ है रख दीजिए। आप किसी भी प्रकार के दीर्घकालिक अगर परेशानी से पीड़ित हैं तो यह प्रयोग आपके लिए रामबाण सिद्ध होने वाला है, आपको यह लाभ देने वाला है। जन्म कुंडली में शनि जनित कोई भी पीड़ा है उससे यह प्रयोग आपको मुक्ति दिला देगा। यह सायंकाल आज अवश्य करिएगा। चलते हैं राशिफल की तरफ, बात करेंगे राशियों के क्रम में। पहली राशि मेष राशि। मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? चंद्रमा का संचरण आपकी राशि से दसम भाव में हो रहा है और चंद्रमा प्रातःकाल सात बजकर के चालीस मिनट के बाद कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। फलस्वरूप दिन आज का आपके लिए बहुत बढ़िया है। आपको अपनी योग्यता का पूरा फायदा उठाना चाहिए। धन लाभ के प्रबल योग बन रहे हैं। लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं इसकी परवाह मत करिए, बस अपने भविष्य को लेकर के जो भी गंभीर योजना आप बना सकते हो आज बनाइए। दोस्तों के सहयोग से कोई विशेष काम आज आपका सफल हो जाएगा और नौकरी पेशा अगर आप हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है। व्यापारी वर्ग की बात करूं, धन लाभ के दृष्टिकोण से आज का दिन बहुत बढ़िया है और कहीं निवेश करना चाहते हैं तो निवेश करने के लिए आज का दिन अति श्रेष्ठ है। बस बाहर का भोजन मत करिएगा, बाहर का भोजन आपके लिए आज नुकसानदेह है। और प्रेम का इजहार करना चाहते हैं तो आपको सम्मति मिल जाएगी, सफलता मिल जाएगी, नहीं सामने से स्वीकृति मिल जाएगी। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन आज का सामान्य रहने वाला है। विद्यार्थी वर्ग के लिए देखा जाए तो दिन बहुत ही श्रेष्ठ है। आज के दिन का लाभ उठाइए और मुंह के रोग से आज आप थोड़े परेशान हो सकते हैं। गायत्री मंत्र का जप करिए 21 51 या 108, जितना आपसे हो सके लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए आज 5 है और लकी कलर है पीला। वृषभ राशि, वृषभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आप अपने काम और करियर पर ध्यान दीजिए, ये आपके लिए बहुत बढ़िया होने वाला है। करियर को मजबूती मिलेगी। जमीन जायदाद से संबंधित अगर कोई कार्य करना चाहते हैं, करने वाले हैं, तो उसके लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। विशेष रूप से कोई खरीद बिक्री करना चाहते हैं तो आज का दिन विशेष धन लाभ कराने वाला है। आज बातचीत से आपका कोई भी उलझा हुआ मामला सुलझ जाएगा, किसी भी समस्या का समाधान निकल आएगा। और नौकरी पेशा लोगों के लिए आज का दिन बहुत ही बढ़िया है। रुका हुआ पैसा वापस आने से आज आपको खुशी मिलेगी। हो सकता है किसी सहकर्मी को आपने पैसा दिया था, वो आज आपको लौटा देगा। और व्यापारी वर्ग की बात करें तो दिन बहुत बढ़िया है। आपका भी पैसा अगर कहीं फंसा हुआ है तो वो लौट आने की संभावना आज है। आज का काम कल पर टालना आपके लिए नुकसानदेह है और पार्टनर से वैचारिक मतभेद बनाना भी आपके लिए नुकसानदेह है, क्योंकि आज पार्टनर से वैचारिक मतभेद होगा। जो भी बोलिए सोच समझ करके बोलिए, नहीं तो नुकसान में पड़ेंगे। अपनी वाणी पर संयम रखिए। विद्यार्थी वर्ग की बात करें तो आज आपको सफलता तो बहुत मिलेगी, लेकिन आज आप थोड़े तनाव में रहेंगे और ये तनाव ही आपको सफलता से दूर कर सकती है। अतः तनाव मत लीजिए, जीवन साथी की सलाह लीजिए और जीवन साथी की सलाह से आज आपको सफलता मिलेगी। सेहत की बात कर लें तो सेहत को लेकर के सावधान रहना है। थकान और नींद की कमी आपको परेशान करेगी। आज आपको मां भगवती की शरण में आना होगा। तांत्रोक्त रात्रि सूक्त का पाठ करना होगा, जो कि आपके लिए फायदेमंद है। लकी अंक 2 है और लकी कलर है ब्राउन। मिथुन राशि, मिथुन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आज आपका आत्मविश्वास अपने चरम पर रहने वाला है। मन बहुत ही सक्रिय रहेगा। जो भी कार्य करेंगे उसका पूरा लाभ आपको आज प्राप्त हो जाएगा। कार्यक्षेत्र में प्रगति के दृष्टिकोण से देखें तो आज का दिन बहुत बढ़िया है। और पैसों के मामले में अगर कोई रुकावट जो बहुत दिनों से चली आ रही थी वो आज समाप्त हो जाएगी। रुके हुए कार्य आज आपके पूरे हो जाएंगे। और व्यापारी वर्ग के लिए देखा जाए तो आज का दिन विशेष धन लाभ कराने वाला है। आज आपका आर्थिक पक्ष बड़ा ही मजबूत रहेगा।
आज परिस्थिति चाहे जैसे भी हो, कार्यस्थल पर बॉस चाहे जो भी कहे, आप शत प्रतिशत बॉस की बात से असहमत हों, पर फिर भी सहमति ही दर्शाइएगा, बहस मत करिएगा, फायदे में रहेंगे। जीवन साथी के साथ शांति और तालमेल बिठाने की कोशिश करिए, इससे आपको लाभ भी मिलेगा। दाम्पत्य जीवन तो सुखद होगा ही, घर का माहौल भी बढ़िया हो जाएगा। प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बढ़िया है। पहल आप अगर करें तो सामने वाला आपको स्वीकृति दे दे। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आज का दिन मिला जुला परिणाम लेकर के आ रहा है। सफलता के लिए मेहनत अधिक करनी होगी। और सेहत की बात करें तो सेहत आज आपकी बहुत अच्छी रहने वाली है। लकी अंक आपके लिए आज तीन है और लकी कलर है सफेद। आज आपको हनुमान जी के मंदिर में जाकर उनका दर्शन करना चाहिए, हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए, ये आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होगा। कर्क राशि, कर्क राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आज आप अपना मन जितना खुला और उदार रखेंगे उतनी ही आपकी परेशानियां उत्तरोत्तर कम होती चली जाएंगी। आज आपको अपने साथ के लोगों के खुशी में शामिल होना चाहिए, पारिवारिक संबंधों को महत्व देना चाहिए। मित्र की मदद से आज आपको धन प्राप्त हो सकता है। आज आपके लिए जो बढ़िया है वो ये है कि कार्यस्थल पर अधिकारियों की मदद आपको मिलेगी, जिससे आपके सारे अधूरे काम पूरे हो जाएंगे। और व्यापारी वर्ग की बात करें तो दिन आज का सामान्य रहने वाला है, परंतु धन लाभ के लिए अगर आप प्रयत्न कर रहे हैं और अधिक प्रयत्न करके चाहते हैं कि धन लाभ भी बड़ा हो जाए तो बड़ा धन लाभ आज नहीं होगा। आज आपको झूठ नहीं बोलना चाहिए और अगर अविवाहित हैं तो विवाह प्रस्ताव का योग है। और प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन उतार चढ़ाव भरा रहने वाला है। आज पार्टनर के शक के दायरे में आ जाएंगे, शक के शिकार हो जाएंगे, फलस्वरूप थोड़े से तनाव की स्थिति, घर में तनाव की स्थिति उत्पन्न होगी। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आज मेहनत से आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी। पुराना रोग आज आपको परेशान कर सकता है, सावधान रहिए। कुत्ते को बिस्किट खिलाइए, लाभ मिलेगा। लकी अंक तीन और लकी कलर है पीला। सिंह राशि, सिंह राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? कार्यक्षेत्र में कुछ जरूरी बदलाव होने जा रहे हैं जो आपके लिए बेहद फायदेमंद साबित होंगे। बड़ा कदम उठाने के लिए आज का दिन बहुत अनुकूल है और कार्यस्थल पर काम आज ज्यादा रहेगा, फलस्वरूप एक्स्ट्रा मेहनत आपको करनी होगी। नया वाहन खरीदने का आज आप मन बना सकते हैं। और व्यापारी वर्ग की बात करूं तो बिजनेस में आज आपको नए लोगों से मिलने का अवसर प्राप्त होगा।
और ये मुलाकात आपके लिए फायदेमंद होने वाली है। नए व्यापार, नई आमदनी की स्थिति बनेगी। आज पैसों के मामले में किसी से विवाद करना आपके लिए बिल्कुल अच्छा नहीं और आपके मन में आज भावनाएं थोड़ी ज्यादा उमड़ेंगी। फलस्वरूप दाम्पत्य जीवन बड़ा ही सुखद होगा। प्रेम संबंधों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है और हो सकता है प्रेम संबंधों में आज कोई बड़ा निर्णय लेंगे आप। हो सकता है प्रेम संबंध को विवाह में तब्दील करने की तरफ बढ़ेंगे। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो मेहनत और मेहनत का परिणाम आपको मिल रहा है। बस धैर्य रख करके कदम आगे बढ़ाते चले जाइए। आज आपको ह्रीम इस बीज मंत्र का जप करना चाहिए, मां लक्ष्मी की कृपा बनेगी। लकी अंक एक, लकी कलर स्काई ब्लू। कन्या राशि, कन्या राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आज आप किसी भी काम को बेहद अलग ढंग से करने जा रहे हैं। आज आपकी महत्वाकांक्षा चरम पर रहेगी। ऋण लेने के लिए अगर प्रयत्न कर रहे हैं तो आज आपको सफलता प्राप्त हो जाएगी। कार्यस्थल पर आज आपकी जिम्मेवारियां बढ़ी हुई रहेंगी और देखा जाए तो हर काम में आपको मेहनत थोड़ा आज ज्यादा करना पड़ेगा। व्यापारी वर्ग के लिए दिन सामान्य है, बहुत ज्यादा जोखिम मत उठाइएगा। हालांकि अपने प्रतिद्वंदियों से आज आपका व्यापार बेहतर होगा। हालांकि अनचाहा खर्च भी आपको आज परेशान करके रख देगा। आज किसी को भी पैसा उधार मत दीजिएगा, ये पैसा लौट कर नहीं आने वाला। आज लव पार्टनर पर अधिक खर्च होने की संभावना है, लेकिन इससे संबंध और ज्यादा मधुर और मजबूत होंगे। दाम्पत्य जीवन की बात कर लें तो जीवन साथी की सेहत को लेकर आज आप थोड़े परेशान हो सकते हैं। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आज आपको सफलता मिलेगी, सहयोग मिलेगा। सेहत की बात कर लें तो आज गैस और एसिडिटी की परेशानी आज आपको परेशान करेगी। बजरंग बाण का पाठ करिए, लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए चार है और लकी कलर है सफेद। तुला राशि, तुला राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आज अचानक धन लाभ लेकर के आ रहा है। आज का दिन किसी से पूर्व में किया हुआ वादा आज आपको पूरा करना होगा। संतान से सहयोग मिले या संतान की ओर से कोई खुशखबरी मिले, आज आपकी योजनाएं सफल होंगी। बस आलस्य से बचिए और किसी की भी चिकनी चुपड़ी बातों में मत आइए। कार्यस्थल पर आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया रहने वाला है। और व्यापारी वर्ग की बात करें तो व्यापार में लाभ होने के योग बन रहे हैं। नए व्यापार की योजना आज आपकी बनेगी। बस बिना सोचे समझे किसी से वादा मत करिएगा, क्योंकि वादा पूरा नहीं कर पाएंगे और आप उसमें फंस जाएंगे। प्रेम संबंधों की अगर बात करें तो वैचारिक मतभेद आज होने वाला है, अपने गुस्से पर काबू रखिएगा। और दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन में सब कुछ सामान्य रहने वाला है। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो मेहनत का दिन है और अगर आप लॉ के विद्यार्थी हैं तो आज का दिन आज आपके लिए कुछ विशेष लेकर के आ रहा है। आलस्य और थकान से आज आप परेशान रह सकते हैं। नींद की कमी भी आपको परेशान करेगी। आज लाल पुष्प की माला मां भगवती को अर्पित करिए, लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए दो और लकी कलर सफेद है। बात वृश्चिक राशि की कर लेते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आज बदलाव का दिन है। आज आप खुद पर नियंत्रण बनाए रखिए। एक बार मन पर अपने नियंत्रण आपने बना लिया तो आपके लिए सारे काम बड़े आसान हो जाएंगे। आप सभी काम आसानी से पूरा कर लेंगे। परिवार के साथ आज आपका जितना भी समय बीतेगा वो खुशनुमा होगा। आज किसी भी कार्य को करने से पहले परिवार के बड़े सदस्यों से आपको सलाह अवश्य ले लेनी चाहिए। और नौकरी पेशा लोगों के लिए आज का दिन बड़ा ही सामान्य रहने वाला है, यानी न तो बहुत अच्छा न कुछ बुरा होने वाला है। व्यापारी वर्ग के लिए दिन शुभ है। पैसा निवेश करने के लिए आज का दिन सामान्य है, विशेष लाभ नहीं दिखाई पड़ता, अतः निवेश करने से बचना ही आपके लिए फायदेमंद है। आज दोस्त, संतान या परिवार का कोई बड़ा सदस्य कोई राय दे, कोई मशवरा दे तो उसे काटिए मत, उस पर अमल करिए, कम से कम विचार तो अवश्य करिए। प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया नहीं है, अतः कुछ समय के लिए अपनी भावनाओं पर कंट्रोल रखिए। और दाम्पत्य जीवन की बात करें तो घर गृहस्थी की परेशानी को लेकर के आज आप लोग थोड़े उदास हो सकते हैं। विद्यार्थी वर्ग की बात करें तो आजकल आप मेहनत जबरदस्त कर रहे हैं और सफलता भी इसके अनुकूल आपको मिलेगी। ब्लड प्रेशर के रोगियों के लिए आज का दिन परेशानी खड़ा करने वाला है। शिव जी के मंदिर में जाइए और शिव जी का अभिषेक दुग्ध से करिए, लाभ मिल जाएगा। लकी अंक आपके लिए आज छह है और लकी कलर है लाइट ग्रीन। धनुराशि, धनुराशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आज आप हर काम में हिम्मत बना करके रखिए, सफलता मिलनी तय है। कार्यस्थल पर अपने सहयोगियों के समर्थन और सहयोग से कोई बड़ी जिम्मेवारी आप लेंगे, जिस जिम्मेवारी में आगे चल करके आपको जबरदस्त लाभ होगा। आज पूरे दिन विपरीत से आपको समर्थन और सहयोग प्राप्त होता रहेगा। आज यात्रा की योजना भी आपकी बन सकती है। और व्यापारी वर्ग की बात करूं तो आज बड़ा फायदा आपको मिल सकता है। आज आपका आर्थिक पक्ष भी मजबूत रहने वाला है और आज अपनी कोई राज की बात किसी को बताना आपके हित में नहीं होगा। आपकी असहनशीलता के कारण प्रेम संबंधों में उतार चढ़ाव की स्थिति बनेगी। दाम्पत्य जीवन पूरी तरह सामान्य होगा। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आज मेहनत और उसका परिणाम दोनों मिलेगा। हालांकि आज आपका मन इधर उधर की बातों में लगा रहेगा, कुछ बातों को लेकर के आप तनाव भी पालेंगे अपने मन में। सेहत की बात करें तो आज एलर्जी से आप परेशान हो सकते हैं और डॉक्टर से अगर जाकर के मिल लेते हैं तो शाम तक आराम आपको मिल जाएगा। सफेद पुष्प की माला या सफेद पुष्प भगवान शिव को अर्पित करिए, लाभ मिलेगा। लकी अंक एक और लकी कलर है मेहरून। मकर राशि, मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है?
कोई पहल करने की सोच रहे हैं, कई दिनों से पहल करने का मन है, कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है, सफलता अवश्य प्राप्त होगी। कोई बड़ा कदम उठाने से पहले एक बार आपको खुद की सुन लेनी चाहिए, यानी खुद की जरूर सुनिए। आपके सामने जो भी कठिनाई है या जो भी समस्या है वो अपने आप खत्म हो जाएगी। एकाग्रता बना करके रखिए तो बहुत जल्दी सफलता मिलेगी। नया वाहन खरीदने की अगर योजना बना रहे हैं तो सफलता मिल जाएगी, आप वाहन खरीद लेंगे। नौकरी पेशा और व्यापारी वर्ग दोनों के लिए आज का दिन बड़ा ही अनुकूल है। व्यापार में आज फायदा मिलने वाला है और अगर आप दलाली से संबंधित क्षेत्र में काम करते हैं तो आपको विशेष लाभ मिलने की संभावना है। विशेष लाभ आज आपको मिल जाएगा। आज बिना सोचे समझे बोलना आपके लिए नुकसानदेह है। वाणी पर संयम रखना बहुत जरूरी है। दाम्पत्य जीवन पूरी तरह से सुखमय रहने वाला है और प्रेमियों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो सफलता दिलाने वाला है दिन और सेहत की बात करें तो थकान और आलस्य की स्थिति बनी रहेगी। आज भगवान विष्णु को तुलसी पत्र अर्पित करना बहुत फायदेमंद होगा। लकी अंक आपके लिए चार है और लकी कलर है पिंक। कुंभ राशि, कुंभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? देखा जाए तो सोचे हुए आपके सारे काम आज पूरे हो जाएंगे। किस्मत का साथ आज आपको मिल जाएगा। हर काम समय पर पूरा होने का योग बन रहा है। परिवार का सहयोग भी आपको प्राप्त होगा और नौकरी पेशा लोगों के लिए आज का दिन बड़ा ही अनुकूल है। पदोन्नति और धन लाभ के योग एक साथ बन रहे हैं। आज पुराने दोस्तों से आपकी मुलाकात होगी। व्यापारी वर्ग के लिए भी आज का दिन शुभ फल प्रदायक है, परंतु कहीं भी निवेश करते हैं तो जरा सावधानी बरतिएगा। बहस और विवाद में पड़ना आपके लिए आज नुकसानदेह होने वाला है। और प्रेम संबंधों के लिए देखा जाए तो आज का दिन मिला जुला है। जीवन साथी से आज आपको प्रेम मिलेगा, सहयोग मिलेगा और जीवन साथी की राय से आप समस्याओं से बाहर निकल आएंगे। विद्यार्थी वर्ग के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। सहयोग मिलेगा जो आपके सीनियर्स हैं उनसे। कमर दर्द की शिकायत आज आपको परेशान करेगी। भगवान भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, विशेष लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए नौ है और लकी कलर है पीला। मीन राशि, मीन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आज आपका आत्मविश्वास बुलंदी पर होगा। कार्यस्थल पर आज आपके दिए गए सुझावों का सम्मान होगा। ऑफिस में किसी से विवाद मत करिएगा और अधीनस्थ वर्ग का सहयोग आज आपको अवश्य प्राप्त होगा। आज किसी भी बात पर आक्रामक होना आपके हित में नहीं है। खर्च में आज आपके वृद्धि होने वाली है। किसी खास काम से आज आपको यात्रा भी करनी पड़ सकती है और हो सकता है उस यात्रा का परिणाम आपके लिए बहुत सुखद न हो। व्यापारी वर्ग के लिए दिन बहुत बढ़िया तो नहीं कह सकते, मिला जुला है।
और कहीं धन निवेश करने की सोच रहे हैं तो धन निवेश करने के दृष्टिकोण से पहले विचार कर लीजिएगा, जोखिम मत उठाइएगा, किसी को धन उधार मत दीजिएगा। जीवन साथी की भावनाओं की कद्र करिए, ये बहुत जरूरी है। और हो सके तो जीवन साथी के साथ कहीं घूमने के लिए जाइए। प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बड़ा ही सामान्य है। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो करियर में आगे बढ़ने के लिए सहयोग मिलता रहेगा। वाहन चलाने में सावधानी बरतिए, चोट लगने की संभावना है। और खाने पीने पर कंट्रोल रखिए, अन्यथा पेट से संबंधित परेशानी आज आपको परेशान कर सकती है। गणेश जी के मंदिर में जाइए और उन्हें दूर्वा अर्पित करिए, विशेष लाभ मिलेगा। गणेश जी की कृपा बनी रहेगी। लकी अंक आपके लिए आज 8 है और लकी कलर है लाइट रेड। तो प्रिय दर्शकों, यह था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का आज पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।